मिस्मिल्ला कुमाइब आज मैं हादरे कि बुस्म लेक्चर नुबर टू के साथ पहले लेक्चर में हमने पढ़ा था कि मियारी तोर पे हम क्या अडलती करते हैं जब हम सेंटेंस बना रहे होते हैं हमने यह पढ़ा था एक एंड पी स्टेडी कि मैं खाना हरता हूं और आई इट मील उर्दू और इंग्लिश की बुनियाती जुम्ले हैं उन्पे फर्क क्या है यहां से हम तुबारा इसको स्टार्ट करते हैं जैसे कि यह है सब्जेक्ट यह है वर्ब और यह है ऑब्जेक्ट जबके उर्दू की जुम्ले हैं यह है सब्जेक्ट यह है अब्जेक्ट और यह है वर्ब जैसा मैं आपको पहले लेक्ट्चर मैं बता जेको खाता हूँ तुरे का बुरा इक हाँ पे वर्ब के तौर के तौर के सब्जेक्ट अब अगर आप इसको देखें तो इसका स्ट्रक्चर डिफ्रेंट है और दूर इंग्लिश की जुम्ले का पहले नमबर पे इसमें सब्जेक्ट आता है दूसरे नमबर पे और बार बात है तीसरे नमबर पे आपजेक्ट आता है जबकि इसके पहले नमबर पे आपका सब्जेक्ट आता है दूसरे नमबर पे आपजेक्ट आता है और तीसरे नमबर पे बार बात है और यही हमने पि अब आज के लेक्चर में हम डिसकस करते हैं कि subject क्या होता है verb क्या होता है और object क्या होता है subject verb और object subject basically इसको उड़ू में आप कहते हैं file इसको कहते हैं वफूल और इसको कहते हैं fail जब कि English mean इसको कहते है subject यह यह के file है यह fail है और यह मफूल है अब let's start from English because we are learning from English language so subject basically यह file वो होता है जो किसी जुबले में काम करने वाता हो doer of an action वो कहलाते है आपका subject verb आपका action यह यह जो काम हो रहे उसको आप कहते हैं verb और object आपका है basically receiver of action जैसा कि आप यहां दे सकते हैं I eat meal खाना कौन खाता है खाना खाने वादा doer of an action मैं हूँ so subject हो गया है क्या खाम करते हैं खाना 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 खाने को क्या कहते हैं खाता हूँ खाने के लिए क्या है खाने के लिए eat तो यह action हो गया verb और क्या चीज़ खाते हैं क्या चीज हमारे खाने का action receive कर दे हमारे मुझे जा रही है that is the object यह वफूल जिसे हम कहा सकते हैं वह है खाना वह है meal यहां पर आप देख लिए ठीक है इसी तरह एक और मिसाल से आप देखने जैसे I write a letter letter लिखने वाला कोन है मैं काम क्या हो रहा है लिखना write और किस चीज़ पर हो रहा है letter पर हो रहा है कि writes a letter तो अब इसमें क्या हो गया है जो हमने पिछले लेक्चर बने आपको बास हो जाए कि मैं खत लिखता हूं लिखता हूं पूरा आपका is equal to this one